नमस्कार, Bihar Tak देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ अनिकेत कुमार। देखिए, बिहार सरकार की राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग पिछले कुछ महीनों से लगातार पूरे बिहार के अड़तीसों जिलों में जमीन सर्वे का काम करवा रही है और बिहार के सभी जिलों के लोग इस जमीन सर्वे में बढ़ चढ़कर हिस्सा भी ले रहे हैं। लेकिन इन सब के बीच लोगों को, रैयतों को कागजात को लेकर खूब परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। जिनके पास जो कागजात नहीं है उस कागजात को निकलवाने के लिए लोगों को अंचल ऑफिस के चक्कर काटने पड़ रहे हैं। लेकिन इन सब के बीच खतियान को लेकर के सबसे ज्यादा परेशानी लोगों को हो रही है खतियान निकालने को लेकर के, क्योंकि जब आप जमीन सर्वे में हिस्सा लेते हैं तो खतियान जो है वो एक इंपॉर्टेंट हिस्सा है, लोगों को खतियान निकलवाना पड़ रहा है। और खतियान को लेकर जो रैयत है वो लगातार ये शिकायत कर रहे हैं कि खतियान निकलवाने में कम से कम आठ से दस दिन लग जा रहे हैं, बहुत आसानी से खतियान नहीं निकल पा रहा है। जबकि विभाग जो है उसका दावा है कि खतियान आप घर बैठे मिनटों में महज दस रुपए का भुगतान कर आप अपने खतियान, अपने जमीन की खतियान जो है वो आप डाउनलोड कर सकते हैं ऑनलाइन माध्यम से। Bihar Tak आज आपको बताएगा कि किस तरीके से विभाग ने अपने वेबसाइट के जरिए लोगों के लिए आसानी, आसान, ये तरीका आसान किया है कि कैसे लोग घर पर बैठकर अपने जमीन का खतियान डाउनलोड कर सकते हैं। Bihar Tak के आप इस Video में आज जानेंगे कि ऑनलाइन घर पे बैठे मिनटों में महज दस रुपए के भुगतान पर किस तरह से आप जमीन का खतियान डाउनलोड कर सकते हैं। सबसे पहले आपको मोबाइल की ब्राउजर पर जाना है और ब्राउजर पर आपको जो विभाग का वेबसाइट है भू अभिलेख dot Bihar dot G O V dot in, एक बार फिर से सुन लीजिए, भू अभिलेख dot Bihar dot G O V dot in, इस वेबसाइट पर जब आप सर्च करते हैं तो आप विभाग की वेबसाइट में चले जाते हैं। वेबसाइट में जाने के बाद आपके सामने दो ऑप्शन होंगे, एक ऑप्शन होगा पब्लिक और दूसरा डिपार्टमेंट लॉगिन। पहला पब्लिक लॉगिन, दूसरा डिपार्टमेंट लॉगिन। ध्यान से आप इस Video को देखते रहें और आप इस Video के माध्यम से आप अपने जमीन का खतियान डाउनलोड कर सकते हैं। जब आप इस वेबसाइट पर जाते हैं तो आपको पब्लिक लॉगिन और डिपार्टमेंट लॉगिन दिखता है। आपको डिपार्टमेंट लॉगिन में नहीं जाना है, आपको पब्लिक लॉगिन पर क्लिक करना है। लेकिन हां, अगर आपने अपना खाता नहीं बनाया, आपने अपना अगर रजिस्ट्रेशन नहीं किया है विभाग के वेबसाइट पर, तब आपको पब्लिक लॉगिन पर नहीं जाना है। फिर आपको नीचे में एक ऑप्शन दिख रहा होगा न्यू यूजर रजिस्ट्रेशन, उस पर जाकर सबसे पहले आपको अपना रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा। उसके लिए आपको न्यू यूजर रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना होगा और उसके बाद दिए गए निर्देशों का पालन भी करना होगा। जब आप न्यू यूजर रजिस्ट्रेशन पर जाते हैं फिर आपको वहां पर अपना एक मोबाइल नंबर डालना पड़ता है। जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होता है उस मोबाइल नंबर को आप दर्ज करेंगे, जिसके बाद आपके उसी मोबाइल नंबर पर आपको एक ओटीपी प्राप्त होगा।
उस ओटीपी को प्राप्त करने के बाद आप उस वेबसाइट में ओटीपी को दर्ज कर देंगे और दर्ज करने के बाद आपके मोबाइल नंबर की सत्यापन हो जाएगी। जैसे ही आपके मोबाइल नंबर की सत्यापन होती है, आपकी रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया की शुरुआत हो जाती है। उसके बाद आपको सब सत्यापन करने के बाद जो है आपको निम्नलिखित जानकारियां जो है वो देनी होंगी। आपको निर्देशों का पालन करना होगा। जब आप मोबाइल नंबर सत्यापन करते हैं तो आपसे नीचे में कई सारे डिटेल मांगे जाते हैं। इस डिटेल में आपको सबसे पहले अपना नाम, अपना अंतिम नाम और मोबाइल नंबर डालना होगा। मोबाइल नंबर के अलावा आपको अपना ईमेल, अपने जिले का नाम, अपने अंचल का नाम, अपने गांव का नाम, अपने पोस्ट ऑफिस का नाम, साथ ही साथ अपना पिन कोड भी आपको डालना होगा। और जब आप ये सब डाल देते हैं फिर आपको सबमिट बटन पर क्लिक करना होगा। सारी डिटेल डालने के बाद आप सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद आपका रजिस्ट्रेशन की जो प्रक्रिया है वो पूरी हो जाएगी। रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया पूरी होने के बाद आपको एक बार फिर से अपने आ, उसी पुरानी स्क्रीन पर जाना है जहां पर आपको पब्लिक लॉगिन और डिपार्टमेंट लॉगिन का ऑप्शन मिल रहा था। जैसे ही आप रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया पूरी करते हैं आपको एक बार फिर से पब्लिक लॉगिन पर जाना है और पब्लिक लॉगिन पर जाकर सबसे पहले आपको अपना मोबाइल नंबर एक बार फिर से दर्ज करना है। ध्यान रहे आपको वही मोबाइल नंबर डालना है जिससे आपने रजिस्ट्रेशन में दर्ज कराया था। जैसे आप अपना मोबाइल नंबर डालते हैं उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक बार फिर से ओटीपी जनरेट होता है। ओटीपी जनरेट होने के बाद आप उस ओटीपी नंबर को डालकर एक बार फिर से सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे और सबमिट बटन पर क्लिक करने के बाद आपको खोज विकल्प में जानकारी दर्ज करानी है। खोज विकल्प में आप चले जाएंगे और खोज विकल्प में जाने के बाद आपको जानकारी उपलब्ध करानी है, जिसमें आपको अपने डॉक्यूमेंट टाइप सेलेक्ट करना होगा, ऑफिस का नाम डालना होगा, जिला का नाम डालना होगा, अंचल कार्यालय का नाम डालना होगा, मौजा का नाम आपको उसमें दर्ज कराना होगा, साथ ही साथ थाना संख्या का भी जो नंबर थाना संख्या है उसको भी आपको दर्ज कर सर्च बटन पर क्लिक कर देना है। जब इतना सब कुछ आप कर देते हैं, आप सर्च बटन पर क्लिक कर देते हैं, फिर आपको एक्शन बटन पर क्लिक करना है। एक्शन बटन क्लिक करने के बाद फिर आपको Download कॉपी विकल्प पर क्लिक करना है। ध्यान रहे जब आप एक्शन बटन पर क्लिक करते हैं उसके बाद फिर से आपको Download कॉपी विकल्प पर क्लिक करना है। उसके बाद डिजिटल सिग्नेचर या फिर डिजिटल सिग्नेचर को भी आप चुन सकते हैं, आप डिजिटल सिग्नेचर को भी चुन सकते हैं या फिर बिना डिजिटल सिग्नेचर को भी आप चुन सकते हैं। उसके बाद पृष्ठ संख्या का चयन करना है, आपको कितनी कॉपी चाहिए, खतियान की कितनी कॉपी चाहिए, इसका आपको चयन करना है। ध्यान रहे आपको पर कॉपी दस रुपए का भुगतान करना होगा। फिर आपको एप्लीकेशन बटन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद फिर आपको पेमेंट पर क्लिक कर पेमेंट की प्रक्रिया को पूरी करनी है। और जैसे ही आप पेमेंट की प्रक्रिया को पूरी करते हैं और एप्लीकेशन पर आप क्लिक करते हैं, फिर एक्शन बटन पर आपको क्लिक करना है और उसी एक्शन बटन को क्लिक करने के साथ ही आपका खतियान आपके मोबाइल फोन में डाउनलोड हो जाएगा और इस प्रक्रिया से आप घर बैठे मिनटों में महज दस रुपए के भुगतान पर जो है आप अपना खतियान डाउनलोड कर सकते हैं। अगर इस प्रक्रिया के बावजूद अगर आपको खतियान डाउनलोड करने में कोई भी परेशानी हो रही है तो आप Bihar Tak इस Video पर जरूर कमेंट करें, हम आपकी परेशानियों से राजस्व एवं भूमि विभाग को जरूर अवगत करवाएंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।